नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा की बयानबाजी के बाद PM Modi ने दिया बयान, इशारों में ममता बनर्जी पर साधा निशाना, कहा मां काली की चेतना पूरे भारत की आस्था, बीजेपी ने की कार्रवाई की मांग। सरकार जाने के बाद भी Shiv Sena में घमासान जारी, Shiv Sena में टूट-फूट का सिलसिला हुआ और तेज। Pune-Solapur में Uddhav के खिलाफ बगावत, शिंदे कैंप में होंगे शामिल। महाराष्ट्र के बाद गोवा में बीजेपी का ऑपरेशन लोटस शुरू, टूटी गोवा में कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस के 10 विधायक बीजेपी में हुए शामिल। अमरनाथ गुफा के पास मौसम बेहद खराब, आज भी यात्रा पर लगी रोक, बादल फटने से कई लोग लापता, rescue operation जारी। श्रीलंका में महंगाई के चलते कटा बवाल, प्रधानमंत्री ने दिया इस्तीफा, लोगों ने पीएम के घर को फूका, राष्ट्रपति भवन में हो रही जमकर पार्टी। आज की सबसे पहली खबर काली विवाद पर PM Modi के बयान पर। PM Modi ने काली विवाद पर अब तक कुछ प्रतिक्रिया नहीं दी थी, पर आज PM Modi ने अपने संबोधन में इशारों इशारों में टीएमसी पर कटाक्ष किया और ममता सरकार को नसीहत दी। मौका था स्वामी आत्मस्थानानंद की जन्म जयंती का, जिस पर PM Modi ने मां काली के अपमान पर कहा कि ये संपूर्ण जगत मां काली की चेतना से व्याप्त है, यही चेतना बंगाल की काली पूजा में दिखती है, यही चेतना बंगाल और पूरे भारत की आस्था में दिखती है। साथ ही बीजेपी के अमित मालवीय ने टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा पर आरोप लगाया कि वो मां काली का अपमान करती हैं और ममता बनर्जी मुंह बंद किए बैठी हैं। डॉक्टर साहब, PM Modi ने ये जो बयान दिया है, क्यों दिया? ये बयान ममता बनर्जी के लिए है?
देखिए, प्रधानमंत्री मोदी बड़े लीडर हैं, वो इशारों में बात करते हैं। मां काली के बारे में आज से पहले तो कभी उन्होंने बयान दिया नहीं, अभी विवाद चल रहा है इसलिए उन्होंने मां काली और मां काली से जुड़ी हुई आस्था, हिंदू समाज में मां काली का इंपॉर्टेंस, उन्होंने जो लाइन खींच दी वो काफी है ममता बनर्जी की व्याकुलता के लिए।
जी।
अब देखिए क्या हुआ, प्रधानमंत्री ने बयान दिया, तृणमूल कांग्रेस फटाफट प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आ गई।
कि महुआ मोइत्रा के खिलाफ जो उसके जो बयान है वो पार्टी उससे स्टैंड नहीं करती, ये उनके निजी बयान है।
जी।
बार बार कह रही कि मैं निजी बयान है, निजी बयान है। अरे भाई एक्शन क्यों नहीं लेते?
हम्म।
और राजनीति में तो यही होता है, आप एक बार झुके नहीं, अपोनेंट आपके ऊपर पूरा चढ़ जाएगा।
जी।
तो ममता बनर्जी की पार्टी इंटरनल प्रॉब्लम की वजह से, महुआ मोइत्रा को सबक सिखाने की वजह से ये इन लोगों ने शुरू में तो महुआ का साथ नहीं दिया, लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी ने इस वीक पॉइंट को पकड़ लिया। प्रधानमंत्री डायरेक्टली तो नहीं बोलेंगे, इसलिए भारतीय जनता पार्टी के दूसरे लीडर बोलेंगे, लेकिन प्रधानमंत्री ने क्लियर कट सिग्नल दे दिया ये सब चीज ठीक नहीं है कि आप हिंदू देवी देवताओं के ऊपर कटाक्ष करें, हिंदू देवी देवताओं का मजाक उड़ाएं, हिंदू देवी देवताओं को शराबी और मांस खाने वाली आप बताएं। दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल. और इसलिए ममता बनर्जी के ऊपर अब यह दबाव होगा कि वो बाकायदा महुआ मोइत्रा के खिलाफ एक्शन लें, और अगर एक्शन नहीं लेती हैं तो यकीन मानिए, क्योंकि प्रधानमंत्री उन्होंने जो चाल चल दी वो ममता बनर्जी के भविष्य के लिए बड़ा खतरनाक है। क्यों? क्योंकि ममता बनर्जी मुख्यमंत्री तो बन गई, प्रधानमंत्री बनना चाहती हैं। वही आप मुस्लिम वोट के जरिए बंगाल में तो चुनाव जीत जाओगे, लेकिन पूरे देश में अगर आपको प्रधानमंत्री के लिए आगे आना है तो ये मुद्दा प्रधानमंत्री ने टच करके इस मुद्दे को जीवित कर दिया। अब जब लोकसभा के चुनाव होंगे तब ममता बनर्जी वो भाषण नहीं दे पाएंगी जो बंगाल चुनाव में वो करती थी, या देवी सर्वभूतेषु, याद है वो कहती थी कि हम ही सबसे ज्यादा शक्ति के पूजक काली के भक्त हम हैं। तो लोग पूछेंगे कि जब काली मां का अपमान हो रहा था तो किस जगह पे आप छिप गई थी, आपने महुआ के खिलाफ एक्शन क्यों नहीं लिया? तो ये दबाव टीएमसी के ऊपर, ममता बनर्जी के ऊपर कि महुआ मोइत्रा के खिलाफ कोई सख्त एक्शन ले।
PM Modi ने ममता बनर्जी को नसीहत तो दे दी, लेकिन अमल करना ममता की आदत में शुमार नहीं है। लेकिन Shiv Sena की भी आदत पुरानी है, जाती नहीं। सत्ता चली गई लेकिन Shiv Sena में टूट-फूट का सिलसिला जारी है। Shiv Sena की युवा सेना के महाराष्ट्र सह आयोजक किरण साली पुणे के सांसद अजय भोसले अपना इस्तीफा देकर अपने रास्ते शिंदे कैंप की ओर बढ़ाएंगे। तो वहीं तानाशाही की मिसाल पेश करते हुए पूर्व मंत्री और Shiv Sena के बागी विधायक तानाजी सावंत को Shiv Sena के सोलापुर जिला संपर्क पद से हटा दिया गया है। डॉक्टर साहब, uddhav Thackeray क्या करना चाहते हैं और ये टूट-फूट की असली वजह क्या है?
देखिए, uddhav Thackeray एक ऐसे दलदल में फंसे हुए हैं कि यहां से धड़ जो है ऊपर है, लेकिन सब कुछ दलदल के अंदर, उनको समझ ही भी नहीं आ रहा भाई क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है। हर जगह से, चाहे वो ठाणे हो, चाहे वो कल्याण हो, चाहे वो पालघर हो, चाहे वो पुणे हो, चाहे वो सोलापुर हो, हर जगह से लोग uddhav Thackeray को छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। अब ये चिंता का विषय uddhav Thackeray को होना चाहिए, लेकिन Uddhav Thackeray one point agenda, Eknath Shinde को नीचा दिखाने की कोशिश, कभी ऑटो वाला बता दो, कभी गद्दार बता दो, कभी कुछ बता दो, और उनको लगता है कि Shiv Sena और उसके सिंबल पार्टी के ऊपर उनका, उसको कहते हैं कि हक है पूरा।
हक अधिकार। जी
तो ये तो लड़ाई Shiv Sena किसकी, उसकी हो रही है। और जैसे जैसे लोग छोड़ छोड़ के एकनाथ शिंदे की ओर जा रहे हैं, uddhav Thackeray की पोजीशन खराब होती जा रही है। वैसे मैं आपको बता दूं कि जो लास्ट दो तीन मीटिंग्स हुई हैं जिला प्रमुखों के साथ, uddhav Thackeray ने मुंबई और तमाम जगहों पे जहां-जहां स्थानीय निकाय के चुनाव होने वाले हैं, उनको ये साफ-साफ उनको कहा गया है कि स्ट्रेटजी रेडी होनी चाहिए कि अगर हमारे हाथ से ये तीर कमान, ये जो उनका सिंबल है, वो चला जाता है तो मतलब Shiv Sena के अंदर ये खतरा ये महसूस किया जा रहा है कि एकनाथ शिंदे के साथ इतने सारे लोग जो जा रहे हैं, सिंबल पार्टी सब कुछ उनके हाथ से निकल जा रहा है।
जी।
ऐसे में uddhav Thackeray को ये कहना ज़रूर चाहिए कि भाई सरकार चली गई, कोई बात नहीं, एकनाथ शिंदे भी हमारे, सारे लोग हमारे, लेकिन ईगो, अहम, दंभ राजनीति के लिए जो एक पोटासियम साइनाइड की तरह काम करता है, उसको पूरी तरह से अंगीकार कर चुके हैं uddhav Thackeray.
जी बिल्कुल। शिंदे कैंप लगातार uddhav Thackeray को झटके पर झटके दे रहा है, लेकिन महाराष्ट्र में ऑपरेशन लोटस के बाद अब गोवा में भी ऑपरेशन लोटस की तैयारी हो गई है। महाराष्ट्र से कांग्रेस के खात्मे के बाद अब गोवा को भी कांग्रेस मुक्त बनाने की तरफ बीजेपी ने अपने कदम बढ़ा दिए हैं। कांग्रेस के 10 विधायक बीजेपी में शामिल हो गए हैं, जिसमें पूर्व सीएम दिगंबर कामत के साथ साथ कई बड़े नाम शामिल हैं। यानी कि अब बीजेपी गोवा में भी अपना परचम लहराएगी। डॉक्टर साहब, बीजेपी गोवा को भी कांग्रेस मुक्त करने वाली है?
देखिए, कांग्रेस मुक्त होने वाली है गोवा। कांग्रेस पार्टी की जो स्थिति है, वो कोई व्यक्ति बहुत ही टाइट शर्ट पहन ले और वो कपड़ा जो है बड़ा कमज़ोर सा हो, तो वो हाथ हिलाता है तो इधर फटता है, और जब इधर देखने के लिए जाता है तो उधर फट जाता है, दोनों को बचाने जाता है तो सामने फट जाता है, पूरी तरीके से वो अर्धनग्न हो जाता है जन दुनिया के सामने। कांग्रेस पार्टी की यही स्थिति है। मैं ये क्यों कह रहा हूं? वो इसलिए कह रहा हूं कि कल खबर आई कि राहुल गांधी को दो दिन पहले ही मालूम चला कि महाराष्ट्र में उनकी सरकार चली गई, और वो भेजते हैं केसी वेणुगोपाल को, जरा पता करो वहां कि हुआ क्या है। अरे भाई वहां क्या हुआ? दो महीना पहले 26 विधायकों ने सोनिया गांधी को चिट्ठी लिखी थी कि महाविकास अघाड़ी से बाहर निकलो, बुरे फंसे हुए हैं हम लोग, सारा माल सारी कमाई ये Shiv Sena और एनसीपी की हो रही है, कांग्रेस को सिर्फ नुकसान हो रहा है, इसको थैंक यू बाय बाय कर देना चाहिए। और सोनिया गांधी भी कमाल, सोनिया गांधी अभी बीच में याद होगा आपको कि प्रशांत किशोर ज्वाइन करने वाले थे कांग्रेस पार्टी, लेकिन उनका प्रपोजल इन लोगों को पसंद नहीं आया। तो सोनिया गांधी ने प्रशांत भूषण से ही कहा था कि ये बता बताओ हमें क्या करना चाहिए महाराष्ट्र के अंदर में। विधायक कह रहे हैं कि वापस निकलो, ये दलदल है, और जो टॉप लीडरशिप है वो कह रहा है, कह नहीं रहा, एक प्रोफेशनल आदमी से पूछ रहा है क्या करना चाहिए। ये भी नहीं जान रहे होंगे ये लोग कि Shiv Sena के जो तथाकथित उत्तराधिकारी हैं आदित्य ठाकरे को एक बड़ा लीडर बनाने का ठेका वो आदमी लिया हुआ है, तो वो तो कहेगा ही भाई Shiv Sena के साथ रहो, उसने कह दिया, ये लोग रह गए। और जब सरकार चली गई तो अभी दो दिन पहले इनको मालूम चल रहा है, तो केसी वेणुगोपाल को भेजा गया। अब जब आप इस तरीके से दूसरी दुनिया में विचरण करते रहेंगे तो बीजेपी तो छोड़ेगी नहीं। तो केसी वेणुगोपाल मुंबई का पता करने के लिए गए कि भाई वहां क्या गड़बड़ हुआ, और उधर जो है महाराष्ट्र गोवा के अंदर ऑपरेशन लोटस जो वो खिल गया। भाई इनको समझ में आना चाहिए कि बारिश का मौसम है, हर जगह कीचड़ है, कीचड़ में कमल कहीं भी फूल जाएगा। अपनी पार्टी को बचाने की कवायद करनी चाहिए। और जिस समय हम लोग बातचीत कर रहे हैं वो होटल में पहुंच गए आठ आठ कांग्रेस के विधायक वहां पहुंच गए। टोटल 40 विधायक हैं गोवा में, 20 भारतीय जनता पार्टी के, सरकार चल रही है एक एमजीपी एमजीपी, तो वो दोनों पार्टियों के पास 22 और कांग्रेस के पास टोटल ग्यारह विधायक हैं, ग्यारह में से आठ जो है वो जाने को बेकरार हैं। एक पूर्व मुख्यमंत्री दिगंबर कामत साहब भी जाने को तैयार हैं और जो लीडर ऑफ अपोजिशन है लोबो, वो भी बीजेपी में सवार होने के लिए तैयार है। मतलब कहीं रहेगी नहीं कांग्रेस पार्टी और कोई कानून भी इन लोगों को ना डिस्क्वालीफाई कर पाएगा ना कुछ कर पाएगा। सारी पूरी तैयारी हो गई। गडकरी साहब वहाँ पहुँच गए हैं गोवा। कल तक जो है कांग्रेस मुक्त गोवा की घोषणा भी हो जाएगी। तब राहुल गांधी पता नहीं किसको भेजें चार दिन के बाद कि वहाँ क्या गड़बड़ हो गया। तो ये पार्टी नॉन सीरियस लोग कांग्रेस पार्टी को चला रहे हैं और जो लोग चला भी रहे हैं उनको राजनीति कैसे की जाती है वो अपने सीनियर्स से उनको सीखना चाहिए था, लेकिन राहुल गांधी ने तो तमाम सीनियर्स को पार्टी के पूरे क्रियाकलाप से बाहर कर दिया, इसलिए ये हालत कांग्रेस पार्टी की हो रही है।
गोवा में सियासी हलचल तेज हो गई है, लेकिन इस वक्त अमरनाथ में स्थिति बेहद खराब है। अमरनाथ की पवित्र गुफा के पास बादल फटने से कई लोग घायल हो गए हैं और कई लापता, जिन्हें तलाशने के लिए rescue operation जारी है। आज भी अमरनाथ गुफा के पास मौसम बेहद खराब हो गया है, जिसकी वजह से यात्रा पर रोक लगा दी गई है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि अमरनाथ में हालात गंभीर होने के बाद भी जौनपुर से एक सौ इक्यावन लोगों का दल अमरनाथ के लिए रवाना हो गया और उन्हें रोकने की बजाय राज्य मंत्री गिरीश चंद्र यादव उन्हें स्टेशन रवाना करने आए, जो कि काफी चिंता वाली बात है। डॉक्टर साहब, ये क्या कहेंगे आप?
देखिए, एक नेशनल कैलामिटी है, बादल फटना ये कहीं भी फट सकता है और ये यदा कदा कहीं कहीं होता है, लेकिन जिस हिसाब से वहाँ पे जो रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है वो बड़ा सराहनीय है, क्योंकि बादल फटने के बाद जो पवित्र गुफा के ठीक बगल से जो एक छोटी सी नदी वो जो गुजरती है उसमें पूरा पानी आ गया, मलबा आ गया, पत्थर आ गए, जिसकी वजह से टेंट कई सारे बह गए, बहुत लोगों की मौत हुई है, सोलह लोग कंफर्म हुए हैं। तो फिलहाल प्रशासन ने ये कहा है कि भाई अभी फिलहाल इसको रोकना चाहिए क्योंकि बारिश लगातार हो रही है।
जी।
लोगों को ये एडवाइस मानना चाहिए। ये जान से बढ़ के दुनिया में कुछ नहीं है। होता ये है कि आप अपनी ज़िद से, ये जो लोग वहाँ जा रहे हैं जबकि सरकार कह रही है कि अभी वहाँ पे नहीं जाना चाहिए, तो वो ये चीज़ों, इन चीज़ों को इनकरेज नहीं करना चाहिए। स्थिति सुधरेगी, चार दिन पाँच दिन के बाद बारिश कम होगी, ऐसी आशंका मौसम विभाग बता रहा है। उसके बाद फिर जाएं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फिलहाल जिस तरह का खतरा वहाँ पे मंडरा रहा है, लोगों को सचेत रहना चाहिए।
जी बिल्कुल।
आखिरी खबर में बात श्रीलंका की कर लेते हैं। आर्थिक संकट से परेशान श्रीलंका में हालात अब इतने बुरे हो चुके हैं कि महंगाई से परेशान जनता सड़कों पर उतर आई है और राष्ट्रपति भवन पर कब्जा कर लिया है। वहां लोग स्विमिंग पूल में पार्टी कर रहे हैं। पीएम विक्रमसिंघे ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है, तो वहीं इसी बीच राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे अपना आवास छोड़कर भाग गए हैं। इस वक्त श्रीलंका की हालत बेहद खराब है। खाने पीने की चीजों से लेकर पेट्रोल डीजल तक की किल्लत हो गई है, जिसके बाद जनता काबू से बाहर हो गई और आगजनी कर डाली। डॉक्टर साहब, आखिर कैसे सोने की लंका इतनी कंगाली के स्तर पर पहुंच चुकी है?
देखिए, मेरा मानना साफ है, केजरीवाल जैसे नेता जहां भी होंगे श्रीलंका जैसी हालत होगी ही। दुनिया में कुछ चीज़ फ्री नहीं होता है। फ्री में आप बांटना शुरू करेंगे तो किसी न किसी दिन आप इस तरह के डेट ट्रैप में फंसेंगे ही। लेकिन कई सारे मुल्क इस तरह की मुसीबतों से गुजरती है।
जी।
इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने ही देश का नुकसान करना चालू करते हैं। राष्ट्रपति भवन, प्रधानमंत्री हाउस, इन लोगों के घर, ये कोई अपना घर तो नहीं उनका, ये तो वहां जनता का ही प्रॉपर्टी है। वो घुस गए, तोड़ फोड़ कर रहे हैं, स्विमिंग पूल में नहा रहे हैं, लंच डिनर अंदर चल रहा है, पार्टी चल रही है, डीजे चल रहा है, क्या हो रहा है ये सब?
जी।
इससे आप समाज में मौजूद अराजक तत्व, उनको आप बढ़ावा देते हैं। हिंदुस्तान में इस तरह की जो खबरें आ रही है, I am hundred percent sure कि एक वर्ग है नक्सलियों का, वामपंथियों का, वो खुश हो रहा होगा। कभी श्रीलंका में ये वो कहते होंगे कि पब्लिक ने क्रांति वो आ गई है। ये क्रांति नहीं है, ये अशांति है। ये अशांति श्रीलंका के लिए काफी नुकसानदेह होगा, क्योंकि श्रीलंका उसका मूल जो पैसा, जो फॉरेन एक्सचेंज जो आता था वो टूरिज्म से आता था।
जी।
और दुनिया भर में अगर आप इस तरह की तस्वीर भेजेंगे, वहां अगले पांच साल तक कोई जाएगा ही नहीं, अगले पांच साल तक कोई जाएगा ही नहीं। फिर कैसे आप इकॉनमी रिवाइव करेंगे? इस तरह के नेताओं से हर देश के जनता को सावधान रहना चाहिए, जो चुनाव जीतने के लिए फ्री बिजली, फ्री पानी, ये सब की घोषणाएं तो करते हैं, लेकिन उससे होता यह है कि जो राष्ट्र की, देश की जो आर्थिक व्यवस्था है वो लचर हो जाती है। और जब ये दुनिया के सामने प्रकट होता है तो यही श्रीलंका के जैसा वहाँ एनार्की मौजूद हो जाता है। तो ये जनता के लिए एक सबक है। श्रीलंका की खबरों के ऊपर जनता को विशेष ध्यान देना चाहिए कि गलत नीतियों की वजह से एक हंसता खेलता मुल्क कैसे नरक में तब्दील हो जाता है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।